हेलो दोस्त, virtuous चैनल में आपका स्वागत है। एसबीआई जूनियर एसोसिएट का जो 2021 का भर्ती प्रक्रिया चल रही थी, उसका कल आपका ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर 2020 को रिजल्ट डिक्लेयर हो गया। और अब जो सबसे ज़्यादा क्वारीज जो मिल रही है वो मिल रही है इसको लेके कि WAITLIST कहाँ तक क्लियर हो जाती है या WAITLIST कब आएगी। मतलब रिगार्डिंग WAITLIST सबसे ज़्यादा क्वारीज आ रही है। फिर जो बच्चे बिल्कुल मार्जिन पे रहे, फिर कट ऑफ सबको पता चल गई और खुद के MARKS भी चल गए, तो उसमें जो बच्चे बिल्कुल मार्जिन पे रहे हैं उनके मन में एक बहुत बड़ी क्वारी चल रही है कि हमारा WAITLIST में क्लियर होगा कि नहीं होगा, कब होगा। तो आज का जो सेशन है इसमें पूरा यही डिस्कस करेंगे और इसमें जो भी प्रीवियस ईयर्स का ट्रेंड है, जैसे 2018 में क्या हुआ, फिर 2019-20 की जो भर्ती की सेकंड WAITLIST अभी सितंबर में रिलीज हुई थी, वो जो प्रक्रिया एक भर्ती प्रक्रिया चल रही है उसमें क्या कुछ हुआ था, जो कुछ डाटा मुझे मिल पाए उसके अकॉर्डिंग अपने चर्चा करें। सबसे पहले अगर मैं आपको बताऊं 2018 में 2018 का जो रिक्रूटमेंट था 2018 का, तो 2000 का 18 मतलब 2018-19 इसको आप कह सकते हैं, 2018-19 का जो रिक्रूटमेंट था उसमें तीन WAITLIST आई, फर्स्ट, सेकंड और third, right. First WAITLIST जो थी वो करीब करीब 1250 बच्चों की आई, सेकंड 500 प्लस थी और थर्ड जो थी वो फर्स्ट सेकंड से बड़ी थी, 600 प्लस की, राइट। और ये जो WAITLIST आई ये आई थी आपकी ट्वेंटी फर्स्ट जैन दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार उन्नीस को आई। फिर दूसरी जो आई वो ट्वेंटी अप्रैल को आई और तीसरी आई वो ट्वेंटी अगस्त को आई, क्योंकि ये शेड्यूल टाइम पे एग्जाम था, शेड्यूल टाइम पे इसका रिजल्ट आई थिंक आया था। अब इसके बाद आया अपना 2019-20 का, जिसकी सेकंड WAITLIST रिसेंट डिक्लेयर हुई है, तो इसमें दो WAITLIST आ गई, फर्स्ट और सेकंड। तो इसमें अगर अपने फर्स्ट WAITLIST का वॉल्यूम देखें, ये आई थी आपकी ट्वेंटी फेब को और ट्वेंटी वन हंड्रेड प्लस, इक्कीस सौ प्लस कैंडिडेट थे और ट्वेंटी फेब ट्वेंटी ट्वेंटी यहाँ आई, क्योंकि ये एग्जाम आपको ध्यान हो कुछ बाढ़ के कारण या किसी कुछ वजहों से कुछ इसमें स्टेट्स में एग्जाम आगे हुई पीछे हुई, कुछ इश्यू चले थे और रिजल्ट थोड़ा डिले हुआ। तो जो ये लास्ट ईयर जो आई अठारह उन्नीस वाले में 21 जनवरी को, ये 20 फरवरी को आप आई। और सेकेंड आपको ध्यान है फिर ड्यू टू कोविड पूरा सीन ही कुछ चेंज हो गया और ये करीब शायद है 1321 बच्चों की ये लिस्ट थी सेकेंड, और ये WAITLIST आपकी आई ट्वेंटी सितंबर को, जो रिसेंट अभी आई है। थर्ड WAITLIST आपने चल रहा था कि आएगी कि नहीं आएगी, तो आती तो वो आएगी तो इस वीक में आ जाएगी, अदरवाइज तो फिर कोई पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि उनके पास नया रिक्रूटमेंट फिर आ गया। हालांकि आरटीआई में एक बार ये भी उन्होंने दिया था कि थर्ड वेट लिस्ट ना भी आए, ठीक है। तो ये पोजीशन थी, ये वॉल्यूम था, ये लास्ट ईयर का वॉल्यूम था, ये जो अभी जो रिसेंट जो गई है वो उसका वॉल्यूम था। अब जो एक ये बड़ी जो चीज़ है वो है कट ऑफ की। ये तो वॉल्यूम था और ये बड़ा volume due to LIC assistant भी था, जो 19-20 की भर्ती में आप 2100 और 1321 आप देखिए इक्कीस सौ तेरह चौंतीस सौ साढ़े चौंतीस सौ बच्चों का जो, जो दो ही वेट लिस्ट में जो आपको नजर आ रहा है, इसमें एक बहुत बड़ी वजह एलआईसी असिस्टेंट का पैरेलल एक बड़ा रिक्रूटमेंट चल रहा था और कुछ बच्चे एलआईसी असिस्टेंट में हो गए तो उन्होंने इसमें ज्वाइन नहीं किया। साथ ही दूसरी वजह तो जो 18 में बनी वही बनी, कुछ पीओ में सेलेक्ट हो जाते हैं वो नहीं जाते, कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनको आईबीपीएस क्लर्क में अपना स्टेट मिल जाता है और एसबीआई क्लर्क उन्होंने दूसरे स्टेट से फिल किया, वो भी नहीं जाते हैं। तो इस तरह से, लेकिन यहाँ जो 19-20 में बड़ा वजह, जो बड़े वॉल्यूम की वजह एलआईसी असिस्टेंट का एक एडिशनल रिक्रूटमेंट भी रहा। अब जो यहाँ अगर आप देखें 2018-19 में भी जितना मुझे मिल पाया है ऑफिशियल, उसमें अगर मैं महाराष्ट्र कुछ स्टेट्स का मैं चर्चा करूंगा कि कहां तक के कट ऑफ क्लियर हुई इनमें। थर्ड वेट लिस्ट महाराष्ट्र की, महाराष्ट्र में इसका था 85.65 कट ऑफ थी आपके ओरिजिनल रिजल्ट में। जनरल कैटेगरी की मैं चर्चा कर रहा हूं और 21.15 तक थर्ड वेट लिस्ट में क्लियर हुई। दूसरा यूपी का अगर मैं देखूं तो यूपी में 96 कट ऑफ थी और 91.9 तक थर्ड वेट लिस्ट में क्लियर हुए। थर्ड अगर एक राजस्थान का मुझे पता चला है, राजस्थान में 96.75 कट ऑफ थी और आपका 91.85। तो यहाँ आप देखोगे तो करीब 4 से 5 MARKS का इन स्टेट्स में है। तो इनमें सभी तरह के स्टेट, महाराष्ट्र में हालांकि वॉल्यूम काफ़ी बड़ा होता है और यूपी में भी ऑब्वियस है बड़ा होगा, लेकिन स्टेट भी बड़ा, राजस्थान में छियानवे और इक्यानवे तो राजस्थान एक एवरेज स्टेट है। यहाँ भी देखो तो करीब 4 से 5 नंबर का गैप यहाँ नजर आ रहा है, राइट, 5 MARKS के आसपास का। ये था 2018-19 का। अगर अपने अभी रिसेंट जो फर्स्ट वेट लिस्ट इसकी हुई है और सेकंड वेट लिस्ट, तो सेकंड का मुझे कहीं कुछ नहीं मिल पाया। फर्स्ट वेट लिस्ट का एक अपने ही इस पे पोल करवाया था कि भाई किन बच्चों का हुआ और वो कितना लेक कर रहे थे, तो उससे थोड़ा सा अपने अंदाजा लगाना चाहेंगे। तो वो मैं जैसे आपको एक टेली बताता हूँ, ये उसका निचोड़ था। जैसे ये स्टेट्स हैं, इन पे ये कैटेगरीज हैं और जिन बच्चों का मुझे मिला तो जहां नेगेटिव है उसका मतलब है कि ए, कुछ बच्चों ने कमेंट किया कि मेरा एक नंबर कम था लेकिन मैं नहीं आया, और पॉजिटिव वो हैं जिन्होंने कहा कि मैं 2.25 से लेकर रहा था और मैं अंदर आ गया। ये फर्स्ट वेट लिस्ट है, फर्स्ट वेट लिस्ट का है ये 2020, जो अभी आपके ट्वेंटी फेब ट्वेंटी फेब को जो लिस्ट आई है ट्वेंटी ट्वेंटी में, उससे WAITLIST का है। तो इसमें यूपी में जैसे अनरिजर्व में 2.25 MARKS जो पीछे था, उस बच्चे ने कमेंट किया है कि मैं अंदर आ गया हूँ, तो कम से कम इतना तो है, इससे ज्यादा भी थोड़ा हो सकता है। वैसे ही जैसे ओबीसी में 1.25 वाला तो अंदर था, लेकिन 2 MARKS वाला अंदर नहीं था, तो इसके बीच में कहीं इसका एससी वाला 0.75 वाला अंदर था। मतलब जिन बच्चों ने कमेंट किया उसी के बेस पे मैंने थोड़ा सा एक प्रिपेयर किया है। मध्य प्रदेश में अनरिजर्व में 0.75 वाला अंदर था, ईडब्ल्यूएस में पॉइंट वन, पॉइंट जीरो वाला अंदर नहीं था, 0.5 वाला अंदर था। कुछ स्टेट में जैसे यहाँ 2.25 वाला अंदर था, राइट, यहाँ 0.25 वाला, यहाँ 2.25 वाला अनरिजर्व में अगर मैं देखूं, उड़ीसा में 2.5 MARKS वाला भी अंदर था, यहाँ 2 नंबर वाला, डेढ़ वाला, ये सब अंदर थे। तो आप यहाँ अनरिजर्व का अगर मैं देखूं तो आप जैसे गुजरात में 0.75 वाला अंदर था, लेकिन हो सकता है और भी इससे ज्यादा भी अंदर हो, लेकिन उनका कोई कमेंट अपने पास नहीं आया। लेकिन आप देखिए कई स्टेट्स में सवा दो, ढाई, दो इतना भी मिला है। और दूसरी जो ईडब्ल्यूएस में और इनमें भी देखें तो हरियाणा ईडब्ल्यूएस में 4 MARKS वाले बच्चे का भी कमेंट आया था कि वो अंदर हो गया, जो 4 MARKS से लेकर रहा था वो अंदर हो गया। और ये फर्स्ट WAITLIST है, राइट। जो मैं, मैंने आपको 2019 का जो 5 MARKS के आसपास का जो गैप फिल किया हुआ बताया वो था after 3 list, third WAITLIST के बाद जो ए, निकल के आया था वो था वो। यहाँ देखिए 1.25 वाला, लेकिन यहाँ देखिए मध्य प्रदेश में 1 नंबर वाला अंदर नहीं था, इसका मतलब 1 से भी कम क्लियर हो पाया। यहाँ 0.5 वाला ईडब्ल्यूएस वाला क्लियर नहीं हुआ। तो ये क्या इस पे भी डिपेंड करता है कि जैसे आपने पर्टिकुलर स्टेट में पर्टिकल, पर्टिकुलर स्टेट में कितने लोग पर्टिकुलर कैटेगरी, कैटेगरी कैटेगरी से फिल की जाएगी। जैसे अब राजस्थान में देखें, इसमें कुछ भी सर्टेन वैकेंसी, जैसे यहाँ से 20 वैकेंसी थी, 20 में से ज्वाइन करने वाला कोई एक या दो बच्चा ही ऐसा था जिसने ज्वाइन नहीं किया, बाकी सभी ने कर लिया हो, तो ओबियस है यहाँ कट ऑफ कम क्लियर होगी। मतलब ये कोई भी इसका हार्ड एंड फास्ट आप नहीं मान सकते, राइट। अब यहाँ अनरिजर्व में ओबियस है वॉल्यूम भी बढ़ा है, तो यहाँ कुछ बच्चे ऐसे होंगे जिनका दूसरी जगह SELECTION ज्यादा हुआ होगा। अब यहाँ देखिए यहाँ 0.5 वाला भी नहीं हुआ और हरियाणा में 4 नंबर तक का भी ईडब्ल्यूएस वाला हो गया, 4 MARKS के जिनका भी, तो ये उस पर भी काफी कुछ डिपेंड करेगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप प्रीवियस ईयर्स का जैसे ट्रेंड जो देख रहे हैं, जैसे ये फर्स्ट WAITLIST है, इसके बाद सेकंड हो रही है, तो सेकंड WAITLIST में और अच्छा वॉल्यूम क्रिएट हुआ होगा। तो कम से कम जो बच्चे, जिन बच्चों का भाई कोई बच्चा कह रहा है मैं 1 नंबर से रह गया, मैं 1.5 नंबर से रह गया, मैं 0.75 से रह गया, मैं 2 से रह गया, तो उनकी तो अच्छी खासी पॉसिबिलिटी अंदर आने की लगती है। लेकिन एक चीज मैं फिर आप लोगों से शेयर करना चाहूंगा, वो ये है कि भले ही आप पॉइंट टू फाइव MARKS से ही रहे हैं, लेकिन आप अपनी स्टडीज को बिल्कुल भी स्लो डाउन मत कीजिए, क्योंकि आप इस लेवल तक गए हैं, इसका मतलब आप में वो चीज़ तो है जो SELECTION के लिए चाहिए। और अब अपकमिंग जो आपके एग्जाम्स हैं, जैसे आपने पहले प्री जो दे रखी होंगी, या जैसे अभी आप SBI PO pre देना चाह रहे हैं, I P S PO pre भी आप दे चुके हैं, I P S clerk pre भी आप दे चुके हैं, उनके भी मेंस ओबियस है, जब आप इसके मेंस से गए हैं उसमें भी प्री आपका डेफिनेटली क्रैक होने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है, तो उनके मेंस को भी आपको आगे जाना है, तो वो भी प्रिपरेशन कीजिए और स्लो डाउन मत कीजिए, क्योंकि अब आपकी प्रिपरेशन का लेवल वो है जहां थोड़ा सा इनपुट भी बड़ी एग्जाम में कन्वर्ट कर सकता है। SBI clerk पहली एग्जाम है इस साल की, और जिन भी बच्चों ने SBI clerk main crack किया है, SBI clerk main जिन्होंने भी क्रैक किया है, तो मान के चलिए कि वो डिजर्विंग कैंडिडेट, और आप लोगों का मोर और लेस इन्हीं बच्चों से कंपटीशन अपकमिंग एग्जाम्स में होना, तो आपकी पॉसिबिलिटी तो सबसे ज्यादा है, राइट। दूसरा, जो बच्चे मार्जिन पे रहे हैं वो इसको ले पॉजिटिव कि ये पहली एग्जाम थी, इसका रिजल्ट आया है। अब इन्हीं बच्चों में से SBI PO भी बनेंगे, आईबीपीएस PO भी बनेंगे, कुछ ऐसे आईबीपीएस आरआरबी PO भी बनेंगे, कुछ क्लरिकल कैडर में आईबीपीएस में भी ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने एसबीआई दूसरे स्टेट से दिया, आईबीपीएस अपने स्टेट से दिया, वो बच्चे भी इसके अंदर आएंगे। तो WAITLIST तो अच्छी खासी आएगी, ऐसा नहीं कि यहाँ WAITLIST छोटी आएगी, WAITLIST यहाँ भी अच्छी खासी आएगी, क्लियर भी काफी बड़ा गैप भी क्लियर होने की संभावना है। लेकिन आप इस चीज को बिल्कुल भी लेना इसको पॉजिटिव, इसको नेगेटिव मत ले लेना कि भाई ठीक है निश्चिंत हो गए कि भाई मैं तो एक ही नंबर से रहा हूँ, मेरा क्लियर हो जाएगा, मैं स्टडी बंद कर देता हूँ। स्टडी में और इनपुट डालिए और ये मानिए कि मेरी अच्छी खासी पॉसिबिलिटी है, लेकिन मैं इसको बड़े में चेंज करता, मैं क्लर्क से PO की तरफ इसको लेके जाऊंगा। और सभी बच्चों से एक रिक्वेस्ट और है, इस सेशन को जो भी देखे और अगर उनका प्रीवियस ईयर्स में कोई कट ऑफ से रिलेटेड जो भी उनके पास कोई क्वारी है, भाई लास्ट ईयर जैसे कुछ बच्चे ऐसे रहे होंगे कि उन या उनको उनका आइडिया होगा कि जो सेकंड WAITLIST अभी रिसेंट अपनी 2019-20 की आई है उसमें कितने नंबर तक किस स्टेट के बच्चे क्लियर हुए हैं कैटेगरी वाइज, तो वो कमेंट सेक्शन में जरूर डालें, ताकि जो भी बच्चे हों, जिन भी बच्चों के मन में थोड़ा बहुत भी कुछ है कि कितना बड़ा गैप इस साल भी क्लियर हुआ है, तो थोड़ी और क्लियरिटी आएगी, उनको एक थोड़ा सा मोरल बूस्ट मिलेगा उससे। तो वो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर डालिए। एक और मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा कि अपने चैनल पे क्वांट और Reasoning की रेगुलर क्लासेस चल रही है, क्वांट की भी चल रही है, Reasoning की भी चल रही है। क्वांट की आपके प्री लेवल पे जो क्लास है, क्वांट की जो प्री लेवल की क्लास है वो सिक्स फिफ्टीन पी एम है, मेंस की जो है, मेंस की आपकी nine fifteen P M, right. और Reasoning की प्री की जो है वो आपकी सेवन फोर्टी फाइव पी एम है और मेंस की जो है वो इलेवन थर्टी ए एम पे। ये ध्रुव सर लेते हैं दोनों Reasoning की, ये मैं लेता हूँ। तो इन क्लासेस सभी ऑनलाइन है, या सॉरी लाइव है, और साथ ही सभी वन, वन आवर की है मोर और लेस। सिर्फ ये इलेवन थर्टी ए एम की जो मेंस की क्लास है Reasoning की, ये करीब करीब वन एंड हाफ आवर की, एब्सोल्युटली फ्री है। तो एक बार से चैनल पे आके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इन क्लासेस को कम से कम दो से तीन सेशन इनके अटेंड कीजिए। एक सेशन से कई बार, अ, पता नहीं लगता है। और फिर अगर आपको ये लगे कि यूजफुल है तो कंटिन्यू कीजिए, ये लगे कि यूजफुल नहीं है तो डिसकंटिन्यू करना आपके हाथ। तो सेशन के एंड में फिर वही एक रिक्वेस्ट, जो भी बच्चे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर पाए वो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन क्लिक करें, ताकि जब भी कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन भी मिल जाए, कोई सेशन आने वाला हो तो उसका नोटिफिकेशन भी मिल जाए। बाद में आपकी इच्छा है, जब देखें तब देखें, नहीं देखें नहीं देखें। That's all for today session, have a great day.